तो यार बहुत दिन बाद तुम लोगों के लिए एक धमाकेदार extratopic लेके मैंने आया हूँ। और इस वीडियो में मैं वही केमिस्ट्री, हाँ यार केमिस्ट्री, केमिस्ट्री का एक बढ़िया कंसेप्ट, यानी कि बड़ा ही एक extratopic, साथ ही साथ बड़ा ही माइंड ब्लोइंग एक्स्ट्रा शॉर्ट, या फिर तुम कह सकते हो कि ये क्वेश्चन भी है, बहुत इम्पॉर्टेंट है और इसका नॉलेज जानना बहुत इंटरेस्टिंग है। और साथ ही साथ क्या हो, क्या होता है इसके बारे में बहुत सारे क्वेश्चन भी आता है। तो जो सब्जेक्ट है उसके बारे में मैं बताता हूँ, वो है जो Deionized water होता है, Deionized water. जिन्होंने बच्चे ने, जिन बच्चे ने water चैप्टर पढ़ लिया है, जिन्होंने water चैप्टर पढ़ लिया है, हमसे बड़ा भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है, इसलिए मैंने बोल रहा हूँ तुम लोग में से जिन्होंने water चैप्टर पढ़ लिए हो तो उनको ये कंसेप्ट थोड़ा मोड़ा अंदाज में आएगा। और water चैप्टर नहीं पढ़ोगे तो Deionized water के बारे में पता नहीं चलेगा। तो मैंने तुम लोगों को आज बताऊंगा ये जो Deionized water होता है और जो Distilled water होता है, दोनों के बारे में, और इसमें कंपैरिजन करेंगे which water is more pure and why, क्यों ये इनमें से कौन सा water सबसे ज़्यादा प्योर है और क्यों है, मतलब सबसे ज़्यादा शुद्ध कण है। और साथ ही साथ बताऊंगा क्यों प्योर है, क्यों इतना शुद्ध है। गंगा जल से भी ये सारे पानी जो है ना ये शुद्ध है। गंगा जल तो नाम की नाम में शुद्ध है, लेकिन ये जो Distilled water और Deionized water होता है, इन दोनों को ही हम लोग प्योर water कंसिडर करते हैं, लेकिन इसमें भी थोड़ा सा ज़्यादा और थोड़ा सा कम है। तो आज मैं वही बताऊंगा और क्यों है वो भी बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप मत करना, पूरा देखना एकदम अच्छे से। तो देखो, Deionized water मेनली वही water होता है जो water में बहुत सारे इम्प्योरिटीज़ रहता है, साथ ही साथ क्या रहता है ना, उसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल्स रहता है और उन जो मॉलिक्यूल्स होता है उसमें आयन प्रेजेंट होता है। मान लो कि मैग्नीशियम सल्फेट है या फिर कैल्शियम सल्फेट है, ऐसे पानी में रहता है बहुत सारे मॉलिक्यूल्स, तो उनमें आयन भी होता है। और इसी water में और उस water को अगर डीआयोनाइज्ड करेंगे तो किससे करेंगे, एक रेजिन नाम का एक चीज़ होता है, रेजिन, आ, तो वो रेजिन अगर हम लोग पास कराएंगे ना water, water में, तो वो क्या होता है ना, डीआयोनाइज्ड होता है। उसमें जो, जो water है ना आयोनाइज्ड रहता है, तो उन सारे आयन को निकाल देता है, तो वो बन जाता है डी, Deionized water.
बहुत प्योर हो जाता है, ठीक है। तो आज मैं बताऊंगा Deionized water और distilled water के बीच कौन ज़्यादा प्योर है। देखो साफ साफ बात है, distilled water is more pure than deionized water. देखो distilled water और deionized water अगर तुम लोग आंखों के सामने देखोगे तो दोनों ही प्योर है, लेकिन distilled water is more pure, distilled water ही मोर प्योर है। अब मैं बताता हूँ क्यों ऐसा, क्यों प्योर है। तो देखो इन deionized water, deionized water में क्या होता है, only H plus and O H minus ions are present. ऐसे तो बता रहा है कि सभी आयन को उड़ा देगा, रेजिन चलाओगे तो सभी आयन उड़ जाएगा, लेकिन दोनों आयन रह जाएगा, वो है H plus and O H minus, जो ही पानी बनाता है, और वो आयन प्रेजेंट होता है। No other ions are present but many different non electrolytic substance, biological impurities, C O two, silica, pyros etcetera are present और मे बी नॉट प्रेजेंट। देखो इसमें तो बताया कि H plus और O H minus ion नहीं रहेगा, लेकिन H plus और O H minus छोड़ के किसी और आयन नहीं लगाएगा, नहीं रहेगा, लेकिन इसमें नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सब्सटेंसेस रहता है, और साथ ही साथ क्या रहता है ना, बायोलॉजिकल इम्प्योरिटीज सम रह जाता है, साथ ही साथ रहता है, अ, सी ओ टू, सिलिका, पायरोज, ये distilled water में भी सम कुछ अमाउंट में प्रेजेंट होता है, लेकिन ये जो दोनों चीज़ है नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सब्सटेंस और जो बायोलॉजिकल इम्प्योरिटीज़, ये इसमें होना नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये इसमें प्रेजेंट होता है जिसके वजह से इम्प्योर हो जाता है। लेकिन but in case of distilled water there is no non electrolytic substances, उसमें कोई नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सब्सटेंसेस या फिर बायोलॉजिकल इम्प्योरिटीज़ ये सब डिसॉल्व नहीं हो पाता, इसीलिए उसमें नहीं रहता है। जो distilled water होता है उसमें क्या ना, biological impurities, non electrolytic substances dissolve नहीं हो पाता है, और ये जो deionized water है इसमें डिसॉल्व हो जाता है, इसीलिए इसमें रह भी जाता है। बट ये जो, अ, distilled water है ना, मे बी प्रेजेंट, इसमें हो सकता है कुछ सम अमाउंट में सी ओ टू रह सकता है, ले-, लेकिन सी ओ टू के छोड़ के सी, सी ओ टू और सम अमाउंट में सिलिका भी रह जाता है, उसे छोड़कर कोई नहीं, कुछ भी नहीं रहता है। So hence distilled water is more pure. इससे तुमको पता लग गया कि distilled water ज़्यादा प्योर है। So it is used in medicinal industry. देखो distilled water इतना प्योर है, इसके पीछे उसका रीज़न क्या है, अ, उसका एप्लीकेशन, ये अगर इतना प्योर है ना, इसके वजह से इसको मेडिसिनल इंडस्ट्री में जगह दिया गया है, deionized water को नहीं दिया है। जब तुम distilled water पियोगे तुमको कुछ भी नहीं टेस्ट लगेगा, डीआयोनाइज्ड में लग सकता है क्योंकि आयन थोड़ा मोड़ा रहता है, इम्प्योरिटीज़ रह-, रहता है। और जो distilled water है ना वो मेडिसिनल इंडस्ट्री में काम आता है, और साथ ही साथ ये बहुत महंगा होता है, very costly. Distilled water deionized water से ज़्यादा महंगा होता है, ये चीज़ याद रख लो। तो ये था कुछ डिफरेंस, और इसी डिफरेंस के वजह से हम लोग अलग कर सकते हैं कौन ज़्यादा प्योर है कौन कम प्योर है। तो चलो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं और कुछ extratopic के साथ, साथ ही साथ केमिस्ट्री के मज़े के साथ। तो चलो thank you, bye.